ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में IUPAC Nomenclature का सेकंड लेक्चर आज स्टार्ट कर रहे हैं। इस सेकंड लेक्चर में हम सीखेंगे find the number of sigma and pi bond. किसी भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में कितने Sigma बॉन्ड और कितने Pi बॉन्ड हैं। चलिए एक बात समझिए, अगर हम बात करें जहाँ कहीं भी सिंगल बॉन्ड होगा तो उसमें केवल और केवल एक सिंगल बॉन्ड होगा, यानी कि एक Sigma बॉन्ड होगा। ठीक, तो सिंगल बॉन्ड में केवल एक Sigma बॉन्ड होगा। अगर मल्टीपल बॉन्ड की बात करें तो मल्टीपल बॉन्ड मीन्स डबल या ट्रिपल बॉन्ड, इन्हें बोलते हैं मल्टीपल बॉन्ड। तो मल्टीपल बॉन्ड में यानी कि डबल बॉन्ड की बात करें तो इसमें एक Sigma होगा और बाकी रेस्ट Pi। ट्रिपल बॉन्ड की बात करें तो एक Sigma होगा, बाकी टू क्या होंगे, टू रेस्ट क्या होंगे, Pi बॉन्ड। ठीक, तो सिंगल बॉन्ड में एक Sigma, मल्टीपल बॉन्ड में अगर हम बात करें तो एक Sigma, रेस्ट क्या होंगे, Pi। तो अगर डबल बॉन्ड है तो एक Sigma और एक Pi, ट्रिपल बॉन्ड है तो एक Sigma बॉन्ड और दो Pi बॉन्ड। क्लियर। चलिए एक और बात ध्यान रखना है, जैसे हाइड्रोजन है तो हमेशा क्या होते हैं वो मोनोवैलेंट की फॉर्म में रहेंगे। क्लियर। जैसे हैलोजन है वो भी क्या रहेंगे, मोनोफॉल्ट में, मोनोवैलेंट। मत, मोनोवैलेंट मतलब सिंगल बॉन्ड बनाएंगे और सिंगल बॉन्ड का मतलब केवल Sigma बॉन्ड होगा। अगर हम बात करें जैसे ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन डबल बॉन्डेड भी हो सकता है और दो सिंगल बॉन्डेड भी हो सकता है। ट्रिपल बॉन्ड की बात करें तो वो नाइट्रोजन की बात करें तो वो ट्रिपल बॉन्डेड भी हो सकता है और सिंगल बॉन्डेड भी हो सकता है और डबल बॉन्डेड भी हो सकता है। ठीक है, चेक करेंगे। चलिए, तो अगर कहीं हाइड्रोजन है या हैलोजन है तो आप समझ जाइए वो सिंगल बॉन्डेड होगा, यानी कि मोनोवैलेंस, उसकी वैलेंसी सिंगल होगी, मोनोवैलेंट होगा, और मोनोवैलेंट होगा तो वो हमेशा Sigma बॉन्ड ही फॉर्म कर रहा होगा। मगर डबल अगर हम बात करें ऑक्सीजन या नाइट्रोजन आ जाएगा तो आपको चेक करना पड़ेगा कि वो सिंगल बॉन्डेड है कि ट्रिपल बॉन्डेड है। क्लियर। चलिए देखते हैं। तो अगर हम बात करें तो कह रहे find the number of sigma and pi bonds. अगर हम बात करें सी एच फोर की, तो देखिए एक तरीका तो यह है कि यहाँ पे हमारे पास क्या है, कार्बन है। तो कार्बन के पास कितने हाइड्रोजन अटैच हैं, फोर। कार्बन की फोर ही वैलेंसी होती है और फोर इसके पास क्या है, हाइड्रोजन अटैच है। हर एक हाइड्रोजन सिंगल बॉन्डेड होगा तो हर एक हाइड्रोजन क्या बनाएगा, Sigma बॉन्ड। तो कितने हाइड्रोजन अटैच हो रहे हैं, हाइड्रोजन अटैच हो रहे हैं फोर, तो इसके पास क्या होंगे, फोर Sigma बॉन्ड होंगे। ठीक है, फोर Sigma बॉन्ड। और इस Sigma बॉन्ड भी अगर हम बात करें तो जो Sigma बॉन्ड होंगे कौन से, कार्बन और हाइड्रोजन के एटम वाले, और कितने होंगे वो, फोर। कैसे समझिए, अगर हम बात करें कार्बन की तो कार्बन पे वैलेंसी कितनी होगी, फोर, और फोर ही हाइड्रोजन हो रहे हैं। हाइड्रोजन की, हाइड्रोजन हमेशा क्या होता है, मोनोवैलेंट, और मोनोवैलेंट है तो सिंगल बॉन्ड के थ्रू अटैच होगा कार्बन के साथ। तो यहाँ पे ये Sigma बॉन्ड, ये Sigma बॉन्ड, ये Sigma बॉन्ड और ये Sigma बॉन्ड, तो वन टू थ्री फोर, तो फोर Sigma बॉन्ड हुए। क्लियर। तो जहाँ कहीं भी सिंगल बॉन्ड होगा वो सब Sigma बॉन्ड होंगे। बात करें, देखिए अगर हम इसमें बात काउंट करना चाहें तो देखिए इस कार्बन पे कितने हाइड्रोजन लग रहे हैं, थ्री, तो थ्री Sigma बॉन्ड तो ये होंगे, और थ्री हाइड्रोजन ये लग रहे हैं तो थ्री Sigma बॉन्ड ये होंगे, और एक Sigma बॉन्ड ये आ जाएगा। तो कितने Sigma बॉन्ड हो जाएंगे, सेवन Sigma बॉन्ड। क्लियर। अगर आप स्ट्रक्चर को ओपन करना चाहें तो ओपन करके देखिए, देखिए इस कार्बन पे कितना हाइड्रोजन लग रहा है, थ्री, तो वो हर एक, हर एक हाइड्रोजन सिंगल बॉन्डेड ही होगा क्योंकि मोनोवैलेंट होता है। इधर देखें तो इस कार्बन पे कितने हाइड्रोजन है, थ्री, और होने भी चाहिए, इसकी बैलेंसी कितनी है, थ्री पूरी कंप्लीट करने के लिए। तो अब देखिए sigma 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 sigma, तो ये सभी क्या हैं, sigma sigma sigma, sigma bond sigma bond sigma bond sigma bond, क्योंकि सिंगल बॉन्ड में केवल एक ही टाइप का बॉन्ड होगा, और कौन सा, Sigma bond. तो देखिए थ्री इधर हो गए, थ्री इधर हो गए, और वन ये हो गया, कितना आ गया, seven sigma bond. Next, next अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए यहाँ कार्बन होगा, यहाँ कार्बन होगा, यहाँ कार्बन होगा, ठीक। इस कार्बन पे कितने हाइड्रोजन होंगे अगर हम बात करें इस हर एक कार्बन के, देखिए इस कार्बन की वन और टू, वन और टू, वन और टू, हर एक कार्बन पे दो दो बॉन्ड आपको अटैच होते दिखाई दे रहे हैं, तो हर एक कार्बन की टू टू वैलेंसी कंप्लीट हो गई है, और फोर वैलेंसी करने के लिए इस पे क्या होंगे, दो दो एच होंगे, तो टू एच इधर, टू एच इधर, टू एच इधर, क्लियर। तो अगर हम बात करें, देखिए दो हाइड्रोजन ये है, दो हाइड्रोजन ये है और दो हाइड्रोजन ये है, तो two two four two six, तो सिक्स सिग्मा तो ये हो गए, प्लस एक सिग्मा इस कार्बन कार्बन के बीच का होगा, एक सिग्मा इस कार्बन कार्बन के बीच का होगा, और इस एक सिग्मा इस कार्बन कार्बन के बीच के बीच के बॉन्ड होगा। तो कितने सिग्मा हो गए, थ्री सिग्मा कार्बन कार्बन वाले हो गए। तो टोटल सिग्मा की अगर हम बात करें तो कितने हो गए, नाइन Sigma bond. सिक्स तो हो गए सी एच बॉन्ड वाले, और अगर हम बात करें थ्री हो गए तो कार्बन कार्बन बॉन्ड वाले, क्लियर। नहीं तो आप इसको स्ट्रक्चर को ओपन करके देख सकते हैं। देखिए यहाँ देखिए हर एक कार्बन पे क्या होंगे, टू हाइड्रोजन। इस कार्बन पे भी कितने हाइड्रोजन होंगे, टू। इस कार्बन पे भी कितना हाइड्रोजन होंगे, टू। क्यों, क्यों होंगे टू हाइड्रोजन? अगर हम इस कार्बन की बात करें तो वन और टू, दो वैलेंसी कंप्लीट होती है आपको दिखाई दे रही, और कार्बन की वैलेंसी कितनी होगी, फोर, तो आपको दो हाइड्रोजन इस पर अटैच करने पड़ेंगे वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए। सेम यहाँ पर अगर हम देखें इस कार्बन की वन और टू, दो कोवलेंसी आपको कंप्लीट होती दिखाई दे रही, और फोर करने के लिए इस पर दो हाइड्रोजन हमको अटैच करने पड़ेंगे, ठीक है, इसी तरीके से। तो देखिए sigma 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 sigma, ये सिक्स सिग्मा तो हो गए सी एच बॉन्ड वाले, एक सिग्मा ये, एक सिग्मा ये और एक सिग्मा ये, तो टोटल कितना हो गया, नाइन सिग्मा। क्लियर। नेक्स्ट अगर हम यहाँ बात करें तो देखिए यहाँ तो ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड, ये मल्टीपल बॉन्ड है तो एक सिग्मा एक पाई, इसमें एक सिग्मा बॉन्ड एक सिग्मा बॉन्ड, तो टू सिग्मा यहाँ, टू सिग्मा यहाँ, कितने हो गए फोर, और एक सिग्मा ये कितना हो गए फाइव, तो इसमें कितने हो गए फाइव सिग्मा है, जिसमें से अगर हम बात करें फोर सिग्मा की तो वो हाइड्रोजन कार्बन वाले हैं, और एक सिग्मा की बात करें तो वो क्या होगा, कार्बन कार्बन के बीच का है। और बात करें पाई बॉन्ड की तो एक क्या होगा इसमें, one pi bond carbon carbon के बीच में। क्लियर। नेक्स्ट नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ देखिए ये सिंगल बॉन्ड है तो ये Sigma बॉन्ड, ये सिंग मल्टीपल बॉन्ड में एक Sigma और बाकी रेस्ट क्या होंगे पाई, तो टू पाई हो जाएंगे ट्रिपल बॉन्ड में। तो ट्रिपल बॉन्ड में एक Sigma और दो टू पाई बॉन्ड, इसमें यहाँ देखें तो वन Sigma, तो कितने Sigma हो गए, थ्री Sigma और हम बात और टू पाई बॉन्ड। ठीक, अगर हम पूछे इसमें थ्री Sigma से दो Sigma क्या है, कार्बन हाइड्रोजन के बीच के वाले, और एक Sigma क्या है, कार्बन कार्बन के। नेक्स्ट यहाँ देखिए ये सिंगल बॉन्ड है तो Sigma बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड है तो एक Sigma होगा और दो क्या होंगे, पाई बॉन्ड। ठीक, तो टोटल Sigma कितने हो गए, two sigma and two pi bond. Clear. Next अगर हम नेक्स्ट बात करें तो देखिए सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा यहाँ पे ये कार्बन होगा, ये कार्बन होगा, ये कार्बन होगा। इस कार्बन की अगर हम बात करें तो ये कार्बन की एक कोवलेंसी आपको कंप्लीट होती दिखाई दे रही, और कितनी करनी कोवलेंसी, फोर, तो फोर के लिए इस पे क्या होगा, थ्री हाइड्रोजन अटैच होंगे। इस कार्बन पे कितने हाइड्रोजन अटैच होंगे, थ्री। सेम इस कार्बन पे भी कितने हाइड्रोजन होंगे, थ्री। अगर हम यहाँ बात करें तो इस कार्बन की चारों वैलेंसी कंप्लीट है। कैसे देखिए, डबल बॉन्ड वन और टू थ्री फोर, तो यहाँ कोई हाइड्रोजन नहीं होगा। तो अगर हम बात करें तो देखिए तीन Sigma तो इस हाइड्रोजन के, तीन Sigma इस हाइड्रोजन के, थ्री Sigma तो यहाँ के, थ्री Sigma यहाँ के, और एक Sigma ये होगा, एक Sigma ये होगा और एक Sigma ये होगा, और इसमें एक पाई होगा। तो देखो थ्री और थ्री कितना हो गया, सिक्स और टू एट, और एक ये हो गया नाइन, तो nine sigma plus one pi bond. Clear. चाहे तो आप इनको ओपन करके कर सकते हो। यहाँ देखिए तो अगर हम यहाँ बात करें तो इस कार्बन पे कितना हाइड्रोजन लग रहे हैं, थ्री, तो थ्री हाइड्रोजन है तो थ्री Sigma बना रहे होंगे, एक Sigma ये होगा, इसमें से डबल बॉन्ड में से एक Sigma एक पाई, यहाँ देखिए तो एक Sigma ये और एक Sigma ये, तो वन टू थ्री फोर और थ्री ये हैं, कितने हो गए, सेवन Sigma. और अगर हम बात करें पाई की तो एक क्या होगा, पाई बॉन्ड। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ देखिए ये कार्बन होगा, ये कार्बन होगा, ये कार्बन, ये कार्बन। यहाँ पे अगर हम बात करें तो कितने कार्बन, इस कार्बन की देखिए वन टू थ्री, तीन वैलेंसी पूरी हो रही, तो फोर करने के लिए एक एच, फोर करने के लिए एक एच, फोर करने के लिए एक एच, फोर वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए एक H. Sigma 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 sigma, चार Sigma तो ये हुए, ठीक, फोर Sigma ये हो गए, और फोर इसमें होंगे Sigma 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 Sigma, तो कितने Sigma हो गए, एट Sigma. और पाई बॉन्ड की बात करें तो एक पाई बॉन्ड ये होगा और एक पाई बॉन्ड ये होगा, तो two pi bond and eight sigma bond. Clear. Next बात करें बेंजीन की। ये देखिए यहाँ पे क्या है, ये हर एक कार्बन होगा, ये सब जगह क्या होते हैं, कार्बन। क्लियर। इस सर्किल का मतलब होता है alternate, alternate double single bond, तो ऑल्टरनेट पाई बॉन्ड होगा। जैसे अगर हम बात करें यहाँ देखिए ये ये जी alternate double single double single double single, ठीक। किसी भी पोजीशन से आप स्टार्ट कर सकते हैं डबल बॉन्ड को, ये डीलोकलाइज होते रहते हैं डबल बॉन्ड, तो इनकी पोजीशन फिक्स नहीं होती। आप जब रेजोनेंस पढ़ेंगे तब पढ़ाया जाएगा आपको। बात करें बैलेंसी पूरी की, तो इस हर एक कार्बन की देखें one two three, one two three, हर एक कार्बन की तीन वैलेंसी पूरी हो रही, तो फोर करने के लिए एक एक एच होगा। क्लियर? ये देखिए, ये जी। तो अगर हम बात करें कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन हाइड्रोजन वाले कितने Sigma बॉन्ड हो गए? सिक्स। देखो one two three four five six. तो अगर हम बात करें Sigma बॉन्ड कार्बन हाइड्रोजन तो वो कितने हो गए? सिक्स। बात करें कार्बन कार्बन के बीच में सिक्स ही होंगे, क्योंकि सिक्स मेंबर रिंग है। One two three four five six, तो सिक्स Sigma बॉन्ड क्या हो जाएंगे? कार्बन कार्बन वाले। तो टोटल Sigma अगर हम बात करें तो ट्वेल्व हो गए Sigma. अगर बात करें पाई बॉन्ड की तो एक पाई बॉन्ड देखो ये रहा, एक पाई बॉन्ड ये होगा और एक पाई बॉन्ड ये, क्योंकि तीन ही इसमें डबल बॉन्ड है और तीन डबल बॉन्ड का मतलब तीन पाई बॉन्ड, क्योंकि एक डबल बॉन्ड में एक ही पाई बॉन्ड होगा। ठीक है, जैसे ये डबल बॉन्ड है तो इसमें एक Sigma एक पाई, तो कितने हो गए? Three pi bond. Clear?